केट केम टुटोरियल में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे कर्व ड्रिवन पैटन क्या है कर्व ड्रिवन पैटन क्या है और इसका इस्तेमाल के से किस तरह इसे यूज करते हैं किसी भी जोमेटरी को जिस तरह लीनियर और सर्कुलर पैटन में हम मल्टिपल नंबर अफ पैटन बनाते हैं वैसे हम इसमें किसी भी डिरेक्शन में पैटन बना सकते हैं तो चलो पहले हम एक पैटन की रिएट करते हैं तो सेलेक करते हैं टॉप सर्फेस, इसकेच, एक रेक्टेंगल बना लीजे, एक्सिट, एक्स्टूडेट कर्ट, सेलेक्ट ओके, अब हमने ये एक square body बनाई यहां हम इसे pattern करके हम different different direction में इसको लेकर जाएंगे तो इसके लिए हम top surface select करते हैं sketch अब हम path drive यह बनाते हैं spline की मदद से तो हम choose करते हैं इसी point से exit हमने यह path select किया अब हम अपने pattern को इस path पे किस तरह fit करें तो देखते हैं exit जाएए अब feature में जाकर driven pattern curve driven pattern select कीजिए जैसे हमने curve driven pattern select किया यहां देखिए हमारा sketch यह path select हो गया अब हम यह number of patterns कितने हैं यहां हमें distance define करना है और हमें feature to pattern यहां हमें वो cut out define करना है वो pattern तो हम अपने pattern को select करते हैं या तो direct select कीजिए या तो यहां से select कीजिए cut x tool जैसे हमने select किया यह देखिए हमारे जो pattern है वो इस path के तुरू different different direction में set हो गया अब हम चाहे तो distance कम कर सकते हैं number of pattern आप बढ़ा सकते हैं यह simple method है select कीजिए okay अब आप चाहे तो align height कर दीजिए यह देखिए हमने pattern बनाया एक different different position पे तो यह था curve driven pattern उमीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा लाइक करना और share करना ना भूलिए आप आप में भी आप उसे हुआ रदिए लाइक कर दोदेब कर दो चाहें जब हूआगा ना आप ऑ कर सकते हैं झाल में आप कर दो दोदेखिए आप कर लाइक कर दो डकाश्या रेख़ाब गूए दो दो ना दो आप होगाँ झाल झाल